नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष, आप देखते हो QuestionHour Bharat। आप लोगों को पता है कि आज दोपहर से शाम के बीच की घटना है कि पंजाब के विश्व प्रसिद्ध सिंगर sidhu moosewala की गोली मारकर हत्या कर दी गई है। गोली सामने से चलाई गई है, लगभग छः से सात राउंड की फायरिंग की गई, एकदम दर्दनाक ब्रूटल किलिंग है प्रॉपर। कहा जा रहा है कि गोल्डी बरार नामक एक गैंगस्टर ने इसकी जिम्मेदारी ली है और लॉरेंस बिश्नोई ने जिम्मेदारी ली। दो लोगों का ये नाम सामने आ रहा है। इन दोनों की कहा जा रहा है कि ये दोनों लोग एक ही ग्रुप के हैं और उनकी और sidhu moosewala की मैनेजर मतलब का पहले एक बार नाम सामने आ चुका था किसी हत्याकांड में, और कहा जा रहा है कि ये गैंग वॉर से रिलेटेड मैटर है, इसको पॉलिटिसाइज ना किया जाए, नॉर्मल चीज़ें। इसको पॉलिटिसाइज इसलिए भी किया जा रहा है कि अभी हाल ही में sidhu moosewala की सिक्योरिटी ली गई थी लगभग एक दो दिन पहले ही, और सिक्योरिटी लेने के इतनी जल्द इस किलिंग का हो जाना ये दर्शाता है कि कितनी बड़ी लॉ एंड ऑर्डर की लापरवाही है पंजाब गवर्नमेंट। जाहिर सी बात है, पंजाब गवर्नमेंट का बाप बन, बन के कौन बैठा है? केजरीवाल। तो ये कहना गलत नहीं हुआ कि आम आदमी की सरकार में sidhu moosewala जो कि इतना बड़ा चेहरा ग्लोबल लेवल पे, मैं ये नहीं कह सकता कि आम आदमी सुरक्षित नहीं, नहीं, वो व्यक्ति आम आदमी नहीं था। उनके चाहने वालों की कमी नहीं है, हर जगह उनके लाखों लाखों करोड़ों में उनके फॉलोअर्स हैं, दुनिया भर में वो प्रसिद्ध हैं। अगर वैसा व्यक्ति सिक्योर नहीं है तो आप सोचिए कि कैसा व्यक्ति सिक्योर है इस देश में और इस राज्य में। अब देखने वाली बात है कि ये जो गैंग वॉर चल रही है, जो बिश्नोई है, जो अबरार है, इनके ऊपर भाजपा सेंट्रल गवर्नमेंट कोई जांच बिठाती है, सीबीआई और एनआईए ये लोग कुछ जांच करते हैं इनके पीछे। मतलब मेरी एक्सपेक्टेशन ये है कि जिस हिसाब के ये आदमी पे इसने हाथ डाला है, पॉलिटिकल एंगल कुछ भी हो सकता है। sidhu moosewala का कांग्रेस से इलेक्शन लड़ना, हार जाना, उसकी आइडियोलॉजी उसकी क्या है क्या क्या नहीं है दूसरी बात है। अगर इस ग्राउंड पे देखा जाए कि कोई गैंगस्टर किसी को मार देगा तो उस गैंगस्टर की ज़िंदगी बर्बाद करना सरकार का काम है। अब देखते हैं कि किस हद तक सरकार इस बात में सफल होती है। जनता का क्या पॉइंट ऑफ व्यू कमेंट करिए। जनता सरकार पे प्रेशर बनाए, पंजाब सरकार पे, अगर एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि केजरीवाल मोस्ट प्रोबेबली अपीस करेगा और इस घटना को दबाने की कोशिश करेगा, ये मैं अभी से कह रहा हूँ। और अगर ऐसा नहीं है तो मैं चाहता हूँ कि केजरीवाल ये प्रूव करे कि उसकी सरकार में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन सही होगी और जिन लोगों ने भी किया है विद इन मंथ, और चलो छः महीना तीन महीना जितना समय लेना ले लो, इनको पकड़े जाना और सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि उसकी देख रेख में इनको सज़ा मिले और सब कुछ, सब कुछ जो भी थ्योरी चल रही गैंग वॉर की, सब कुछ सामने आ जाए। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।